Hello everyone, so hi this is Sourabh Raina. इस वीडियो में हम रिवीजन करेंगे biotechnology and its application chapter की और हम सारे टॉपिक कवर करेंगे अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। जो Biotechnology होता है ना, इसका वाइड रेंज एप्लीकेशन हो सकता है, जैसे बायोफार्मास्यूटिकल्स में मतलब ड्रग मैन्युफैक्चर में, थेराप्यूटिक्स मतलब ट्रीटमेंट ऑफ डिजीज में, diagnostic detection of disease, genetically modified crop बना सकते हैं फॉर agriculture, प्रोसेस फूड बनाने में, waste treatment and energy production में Biotechnology का यूज होता है। और इसके ना तीन क्रिटिकल रिसर्च एरिया होते हैं। सबसे पहले प्रोवाइड करते हैं best catalyst in the form of improved organism. तो बेस्ट कैटलिस्ट प्रोवाइड करता है ये improved organism, usually a micro या प्योर एंजाइम ले सकते हैं। Creating optimal condition through engineering, optimal condition create करते हैं ताकि कैटलिस्ट काम कर पाए। Downstream processing technologies to purify the protein, तो डाउनस्ट्रीम प्रोसेस में क्या करते हैं हम, प्रोटीन और ऑर्गेनिक कंपाउंड जो बनता है उसे प्योरीफाई करते हैं। नेक्स्ट है biotechnological application in agriculture. Biotechnology को हम agriculture में कैसे यूज करेंगे? तीन ऑप्शन है जिससे हम इंक्रीज कर सकते हैं फूड प्रोडक्शन। सबसे पहले एग्रोकेमिकल बेस्ड agriculture, इसमें हम केमिकल यूज कर सकते हैं, पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड, फर्टिलाइजर, जिससे हम यील्ड इंक्रीज कर सकते हैं। ऑर्गेनिक agriculture में हम कोई भी केमिकल्स यूज नहीं करते, बट इसमें crop की जो प्राइसेस है वो हाई हो जाती है। जेनेटिकल इंजीनियर्ड crop हम यूज कर सकते हैं, जिसमें हम क्या कर सकते हैं, हम एक ऐसी crop बना सकते हैं जो डिजीज फ्री है और उसकी यील्ड भी ज़्यादा होती है। Green Revolution इंडिया में हुआ था और इससे ट्रिपल हो गया था फूड सप्लाई और जो यील्ड था वो भी इंक्रीज हुआ था। हमने इंप्रूव किया था crop वैरायटीज को, बेटर मैनेजमेंट प्रैक्टिस किया था और साथ में एग्रोकेमिकल्स का यूज किया था, फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स का। डेवलपिंग कंट्री जो है जैसे इंडिया, उसमें एग्रोकेमिकल्स ना काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं और जो फर्दर इंक्रीज इन यील्ड है not possible, जो यील्ड है वो इंक्रीज नहीं होती using conventional breeding. Conventional breeding में हम दो क्रॉप्स जिसमें दोनों में अच्छे करेक्टर हैं उनको क्रॉस करके नया crop बनाते थे, तो कन्वेंशनल ब्रीडिंग से भी crop की जो यील्ड है वो इंक्रीज नहीं हो रही है। नेक्स्ट है tissue culture. Traditional breeding technique fail to keep pace with demand. Demand increase होने लगी बट ट्रेडिशनल ब्रीडिंग से यील्ड इंक्रीज नहीं हुआ, तो हमें अनदर टेक्नोलॉजी अपनानी पड़ी। इस टेक्नोलॉजी को हम tissue culture कहते हैं। इसमें हम एक एक्सप्लांट लेते हैं। एक्सप्लांट होता है any part of the plant taken out and grown in a test tube. तो हम पार्ट ऑफ प्लांट लेते हैं, उसे हम ग्रो करते हैं टेस्ट ट्यूब में अंडर स्टेराइल कंडीशन ताकि कोई माइक्रोब्स नहीं हो, और उसे न्यूट्रिएंट मीडिया देते हैं। एज ए रिजल्ट ना पूरा जो प्लांट है वो जनरेट हो जाता है किसी भी सेल से या एक्स प्लांट से। इसे हम टोटीपोटेंसी कहते हैं कि किसी भी सेल से हम पूरा प्लांट बना सकते हैं। और जो हम न्यूट्रिएंट मीडियम लेते हैं उसमें हम सुक्रोज ले सकते हैं, inorganic salt, vitamins, amino acid, growth regulator like auxins and cytokinins ले सकते हैं।
This method of producing thousands of plants through tissue culture, तो tissue culture से हम थाउजेंड्स ऑफ प्लांट्स बना सकते हैं, इसे हम माइक्रो प्रोपोगेशन कहते हैं। Each plant is genetically identical, क्योंकि हमने एक सेल से प्लांट बनाया था तो ये जेनेटिकली आइडेंटिकल होता है ओरिजिनल प्लांट से, तो इसे हम सोमा क्लोन्स कहते हैं। एग्जाम्पल टोमेटो, बनाना या एप्पल के हम प्लांट्स बना सकते हैं और इसमें हम कमर्शियल स्केल प्रोडक्शन मतलब लार्ज स्केल प्रोडक्शन कर सकते हैं। Tissue culture से हम रिकवर कर सकते हैं हेल्दी प्लांट को फ्रॉम डिजीज्ड प्लांट। हम ना प्लांट लेते हैं जो इन्फेक्टेड था वायरस से, बट उसका जो मेरिस्टेम होता है, जैसे एपिकल एंड एक्सिलरी मेरिस्टेम मतलब मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, ये ना फ्री होता है फ्रॉम वायरस। तो हम ना मेरिस्टेम रिमूव कर सकते हैं, इसे हम ग्रो कर सकते हैं in vitro to produce virus free plant. तो हम Tissue culture से वायरस फ्री प्लांट बना सकते हैं। Example banana, sugar cane and potato plant. Next है Somatic hybridization. हम ना इसमें आइसोलेट करते हैं सिंगल सेल फ्रॉम प्लांट, तो प्लांट से सिंगल सेल लेते हैं और उसके सेल वॉल को डाइजेस्ट कर लेते हैं और जो बाकी रिमेनिंग सेल का पोर्शन होता है उसे हम प्रोटोप्लास्ट कहते हैं, which is surrounded by plasma membrane. हम ना आइसोलेट करते हैं protoplast from two varieties of plant, दो वैरायटी ऑफ प्लांट के हम प्रोटोप्लास्ट लेते हैं और ईच हैविंग डिजायरेबल कैरेक्टर, और दोनों में डिजायरेबल कैरेक्टर होते हैं और दोनों प्रोटोप्लास्ट को फ्यूज करके हम हाइब्रिड प्रोटोप्लास्ट बनाते हैं और हम उसे ग्रो करके न्यू प्लांट्स बना सकते हैं। तो इन हाइब्रिड्स को हम सोमैटिक हाइब्रिड्स और इस प्रोसेस को हम Somatic hybridization कहते हैं। नेक्स्ट है Genetically modified organisms, जिसे हम GMO कहते हैं। प्लांट्स, बैक्टीरिया, फंगाई और जो एनिमल है उनकी जीन्स को ना हम ऑल्टर कर सकते हैं, मतलब उनकी जीन्स को रिमूव करके हम फॉरेन जीन्स डाल सकते हैं बाय मैनिपुलेशन, और इन्हें हम Genetically modified organisms कहते हैं। अगर हम जीएम प्लांट्स की बात करें, मतलब Genetically modified प्लांट्स, वो हमारे लिए काफ़ी यूजफुल है। Genetic modification has made crop more tolerant to abiotic stress. तो जेनेटिक मॉडिफिकेशन से ना क्रॉप ना सर्वाइव कर सकते हैं एबायोटिक स्ट्रेस, जैसे कोल्ड में, ड्रॉट में, सॉल्ट और हीट में। Reduce reliance on chemical pesticide, जो केमिकल पेस्टिसाइड है उस पर डिपेंडेंस कम हो चुका है क्योंकि हम Pest resistant crop बना सकते हैं। रिड्यूस पोस्ट हार्वेस्ट लॉस, तो पोस्ट हार्वेस्ट लॉस को हम रिड्यूस कर सकते हैं। Increase efficiency of minerals usage by plant, तो जो प्लांट है वो मिनरल्स को एफिशिएंटली यूज करेगा। So this prevent early exhaustion of fertility of soil, तो फर्टिलिटी ऑफ सॉइल जो है वो जल्दी खत्म नहीं होती है। जीएम क्रॉप ना इन्हांस करता है न्यूट्रिशनल वैल्यू ऑफ फूड, जैसे जो गोल्डन राइस है ना ये विटामिन ए में इनरिच होता है।
Pest resistant crop की बात करेंगे, ये डिक्रीज करता है अमाउंट ऑफ पेस्टिसाइड यूज। जो बीटी टॉक्सिन है ना, इसे प्रोड्यूस करता है एक बैक्टीरिया जिसे हम बेसिलस थुरिंजेंसिस बीटी भी कहते हैं। जो बीटी टॉक्सिन जीन्स है ना, हमने क्लोन किया है बैक्टीरिया से, तो बैक्टीरिया से इसे हमने क्लोन कर लिया इन जीन्स को जो ये टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है और इसे प्लांट में एक्सप्रेस कर दिया। एज ए रिजल्ट जो प्लांट होगा ना, वो बीटी टॉक्सिन प्रोड्यूस करेगा और अपने आप को रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा इंसेक्ट से, और इसे हम बायोपेस्टिसाइड्स कहते हैं। इसकी एग्जाम्पल है Bt cotton, Bt corn, rice, tomato, potato and soya bean. Next है Bt cotton. Some strains of Bacillus thuringiensis. Bacillus thuringiensis जो बैक्टीरिया, उसके जो कुछ स्टेन्स है ना, वो प्रोटीन प्रोड्यूस करते हैं जो टॉक्सिक होते हैं और वो इंसेक्ट्स को किल कर सकते हैं। लाइक कोलियोप्टेरन्स, इसमें आते हैं बीटल्स, लेपिडोप्टेरन्स में टोबैको, बडवॉर्म और आर्मी वॉर्म आते हैं, एंड डिप्टेरन्स में फ्लाइज एंड मॉस्किटो आते हैं। Bacillus thuringiensis form an insecticidal protein, तो ये इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन प्रोड्यूस करता है जिसे बीटी टॉक्सिन कहते हैं, उसके क्रिस्टल बनाता है during a particular phase of their growth. It does not kill the bacillus. अब ये जो प्रोटीन बनता है ना, ये बेसिलस थुरिंजेंसिस को किल इसलिए नहीं करता क्योंकि ये एग्जिस्ट करता है इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन की फॉर्म में इसकी बॉडी में। बट जैसे ही इंसेक्ट्स जो है ना इंजेस्ट करते हैं ना ये टॉक्सिन, एज ए रिजल्ट ये टॉक्सिन ना एक्टिव हो जाता है। एक्टिव इसलिए होता है क्योंकि इंसेक्ट का जो गट होता है उसका पीएच अल्कलाइन होता है, वहां पे ये एक्टिव हो जाता है और ये सॉल्युबलाइज हो जाता है क्रिस्टल, मतलब डिसॉल्व हो जाता है क्रिस्टल। जो ये टॉक्सिन है ना बाइंड करता है surface of mid gut epithelium cell, तो मिड गट एपिथेलियम सेल के साथ बाइंड करता है और वहां पे पोर्स क्रिएट करता है। इसके वजह से जो सेल है ना उसमें स्वेलिंग आ जाती है, लाइसिस मतलब ब्रेकडाउन होता है और ultimately death of the insect हो जाता है। हम ना बीटी टॉक्सिन जीन्स को आइसोलेट कर सकते हैं बेसिलस थुरिंजेंसिस से और इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं क्रॉप प्लांट जैसे कॉटन में। मोस्ट जो बीटी टॉक्सिन्स होते हैं ना, ये इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक, मतलब एक पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ इंसेक्ट्स को किल करते हैं और इसे जो जीन कोड करता है उस जीन को हम क्राई जीन कहते हैं। अगर हम कॉटन की बात करें ना, तो इसमें हम cry one A C genes use करते हैं क्योंकि ये जो प्रोटीन प्रोड्यूस करता है वो कंट्रोल करता है कॉटन बॉलवॉर्म्स को। वेर एस कॉर्न के क्रॉप्स में हम यूज करते हैं cry one A B genes क्योंकि ये जो प्रोटीन प्रोड्यूस करता है वो कंट्रोल करता है कॉर्न बोरर्स को। नेक्स्ट है RNA interference. एक निमेटोड होता है जिसे हम मेलोडोगाइन इनकॉग्निटा कहते हैं। ये इन्फेक्ट करता है रूट्स ऑफ टोबैको प्लांट और इससे ना जो यील्ड होती है प्लांट की वो रिड्यूस होती है। इसकी इन्फेक्शन को हम प्रिवेंट कर सकते हैं बाय RNA interference strategy, जिसे हम RNAi strategy भी कहते हैं। RNA interference ना एक मेथड होता है cellular defence in all eukaryotic organism. तो यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में ना हार्मफुल जीन्स भी प्रेजेंट हो सकती है जो अगर एक्सप्रेस हो जाए तो ऑर्गेनिज्म के लिए काफ़ी हार्मफुल होते हैं, जैसे कैंसर कॉजिंग जीन्स। तो उन जीन्स को स्टॉप करने में आरएनएआई हेल्प करता है। It prevent translation of a specific mRNA. Suppose एक जो जीन्स है वो हार्मफुल है, उसने ट्रांसक्रिप्शन से एमआरएनए बना लिया, तो इस एमआरएनए की अब ट्रांसलेशन को स्टॉप करते हैं। कैसे करते हैं? Due to complementary dsRNA molecule. तो हमारी बॉडी में एक डबल स्ट्रैंडेड आरएनए मॉलिक्यूल होता है, वो क्या करता है, उस स्पेसिफिक एमआरएनए जो हार्मफुल है उसके साथ बाइंड कर लेता है और इसकी ट्रांसलेशन को प्रिवेंट करता है। इसे हम साइलेंसिंग कहते हैं। The source of this complementary RNA, अब ये जो डीएसआरएनए था ये कैसे बना? It is from an infection by RNA viruses. जो आरएनए वायरसेस है ना वो सेल को इन्फेक्ट करके डीएसआरएनए बना सकते हैं, और mobile genetic element that replicate by an RNA intermediate. तो यूकैरियोटिक सेल में ना मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं जिसे हम ट्रांसपोजॉन्स कहते हैं। इसमें जेनेटिक मटेरियल ना मूव कर सकता है एक डीएनए से दूसरे डीएनए में। अब कैसे मूव करता है? सपोज एक डीएनए की सेगमेंट है, उसने अपना एमआरएनए बनाया, अब वो जो एमआरएनए है वो दूसरे डीएनए में जाएगा और वहां पे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन से वो एमआरएनए फिर से डीएनए बना लेता है। एज ए रिजल्ट जो डीएनए है वो क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। अगर हम देखेंगे तो बीच में RNA इंटरमीडिएट बन रहा है, तो ये हेल्प करता है साइलेंसिंग में। यूजिंग एग्रोबैक्टीरियम, हम ना एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर का यूज करते हैं और जो निमाटोड स्पेसिफिक जीन्स है ना उसको हम इंट्रोड्यूस करते हैं होस्ट प्लांट जैसे टोबैको में। अब वो जो जीन्स है ना वो प्रोड्यूस करेंगे both sense and antisense RNA in host cell, मतलब टोबैको के सेल में सेंस और एंटीसेंस आरएनए बनेंगे। अब ये जो दोनों आरएनए है ना एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है और ये कंबाइन करके डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाएगा। अब जब निमाटोड ना टोबैको प्लांट के रूट्स को खाएगा ना तो उसमें ना डबल स्ट्रैंडेड आरएनए चले जाएगा और ये आरएनए ना RNA interference करेगा। वो क्या करेगा, साइलेंस करेगा स्पेसिफिक एमआरएनए ऑफ निमाटोड। एक पर्टिकुलर एमआरएनए होगा निमाटोड का जो उसके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, उसको वो साइलेंस करेगा। तो डीएसआरएनए इसके एमआरएनए के साथ बाइंड करके इसकी ट्रांसलेशन स्टॉप करेंगे। सो एज ए रिजल्ट जो पैरासाइट है वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा ट्रांसजेनिक होस्ट में, और जो ट्रांसजेनिक प्लांट है वो क्या कर सकता है, अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकता है फ्रॉम पैरासाइट। नेक्स्ट है biotechnology application in medicine. Recombinant DNA technology से हम मास प्रोडक्शन कर सकते हैं safe and more effective therapeutic drug. Therapeutic drug prevent या ट्रीट कर सकते हैं किसी डिजीज को, और ये जो थेराप्यूटिक ड्रग्स होते हैं ना ये अनवांटेड इम्यून रिस्पॉन्स हमारी बॉडी में प्रोड्यूस नहीं करते। अगर हम बात करें, हमने नॉन ह्यूमन सोर्स से ना सपोज प्रोडक्ट लिया है, जैसे इंसुलिन लिया है नॉन ह्यूमन सोर्स से, तो वो ह्यूमन की बॉडी में क्या कर सकते हैं, एलर्जिक रिएक्शन या इम्यून रिस्पॉन्स प्रोड्यूस कर सकते हैं।
At present 30 recombinant therapeutics अभी अप्रूव्ड है वर्ल्ड वाइड, जिसमें से जो 12 है वो मार्केट है इंडिया में। नेक्स्ट है genetically engineered insulin. Insulin is use to manage adult onset diabetics. तो एडल्ट्स में ना डायबिटिक्स हो सकता है। इसमें क्या होता है, बॉडी में इंसुलिन नहीं बनता और शुगर का लेवल इंक्रीज हो जाता है। Insulin was earlier extracted from pancreas of slaughtered cattle and pig. तो ना कैटल और पिग को मार के उससे इंसुलिन को एक्सट्रैक्ट किया जाता था। Insulin from an animal source cause some patient to develop allergy. क्योंकि हमने दूसरे एनिमल से क्या लिया है, इंसुलिन लिया है, तो कुछ पेशेंट में ना इससे एलर्जी हो सकता था and other type of reaction हो सकता था टू फॉरेन प्रोटीन, क्योंकि ये हमारे लिए फॉरेन प्रोटीन था, क्योंकि हमने दूसरे एनिमल से एक्सट्रैक्ट किया था, तो इससे एलर्जिक रिएक्शन या बाकी रिएक्शन भी हो सकती थी। इंसुलिन में ना दो शॉर्ट पॉलीपेप्टाइड की चेन प्रेजेंट होती है, चेन ए होता है एंड चेन बी होता है, that are linked by disulphide bridge. और दोनों जो चेन्स होती है ए एंड बी, दोनों के बीच में डाइसल्फाइड का बॉन्ड होता है और लिंकेज होता है। In mammals insulin is synthesized as a pro hormone. Mammals में ना इंसुलिन जो सिंथेसाइज होता है वो प्रो हार्मोन होता है, मतलब वो इनएक्टिव होता है, which contain extra stretch called the C peptide. और उसमें ना एक एक्स्ट्रा चेन प्रेजेंट होता है जिसे हम सी पेप्टाइड की चेन कहते हैं। The C peptide is not present in the mature insulin. जब इंसुलिन मैच्योर होता है तो सी पेप्टाइड की चेन प्रेजेंट नहीं होती है और ये रिमूव हो जाता है during maturation into insulin. Pro insulin में क्या होता है, ए की चेन है, सी है एंड बी चेन है, तीनों चेन प्रेजेंट होती है, ये इनएक्टिव होता है। और जब इंसुलिन मैच्योर होता है तो सी की चेन क्या होती है, रिमूव हो जाती है, फ्री सी चेन, और ए एंड बी जो चेन है वो डाइसल्फाइड बॉन्ड से जुड़ जाती है। 1983 में एलाई लिली एक अमेरिकन कंपनी है, उसने प्रिपेयर किया दो DNA sequence corresponding to A and B chain of human insulin, और ये जो सीक्वेंस है ना उसे इंट्रोड्यूस किया plasmid of E coli to produce insulin chain. So as a result क्या होगा, जो ई कोलाई है इंसुलिन चेन बनाएगा। कुछ ई कोलाई में उसने क्या डाला, सीक्वेंस ए डाला, और कुछ ई कोलाई में सीक्वेंस बी डाला। तो chains of A and B were produce separately, A and B chain separately produce होगी, उसे एक्सट्रैक्ट किया और दोनों चेन को कंबाइन किया बाय क्रिएटिंग डाइसल्फाइड बॉन्ड, हमें ह्यूमन इंसुलिन मिल गया। नेक्स्ट है gene therapy. It's a collection of method. Collection of method है that allows correction of a gene defect, जिससे हम करेक्ट कर सकते हैं जीन डिफेक्ट को जो डायग्नोस हुआ है चाइल्ड एंड एम्ब्रियो में। इसमें हम जीन्स को इंसर्ट करते हैं पर्सन के सेल में, टिश्यू में, ताकि हम डिजीज को ट्रीट कर पाए। It compensate for non functional gene. जो नॉन फंक्शनल जीन है, जो काम नहीं कर रहे हैं जीन, उसे हम रिप्लेस कर सकते हैं फंक्शनल जीन से। जो फर्स्ट क्लिनिकल Gene Therapy था वो 1990 में दिया गया था 4 ईयर ओल्ड गर्ल को, और उसे एडिनोसिन डी एमिनेस डेफिशिएंसी, ये एक एंजाइम है जिसकी डेफिशिएंसी थी, इसे हम एडीए डेफिशिएंसी भी कहते हैं।
This disorder is cause due to deletion of gene. ये जो एंजाइम था इसकी जीन डिलीट हो गई थी, एंजाइम था adenosine deaminase, as a result ये एंजाइम नहीं बन पा रहा था। ये एंजाइम क्रूशियल है और इंपॉर्टेंट है for immune system to function, और अगर इस एंजाइम की कमी है तो इम्यून सिस्टम ठीक से काम नहीं कर पाता है। और इसे हम क्योर कर सकते हैं बोन मैरो ट्रांसप्लांट से, या इसे हम ट्रीट कर सकते हैं एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी, जिसमें हम इंजेक्शन लगा सकते हैं फंक्शनल, मतलब जो काम कर पा रहा है एडीए का। Both of these approaches are not completely curative. Bone marrow transplant या एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी ना वो कंप्लीटली क्यूरेटिव नहीं होता, इससे डिजीज क्योर नहीं होता, तो हम Gene Therapy करते हैं। हम लिम्फोसाइट ले सकते हैं पेशेंट के ब्लड से और उसे हम ग्रो करते हैं कल्चर में। हम फंक्शनल एडीए सीडीएनए, हम एक ऐसा डीएनए लेते हैं जिसमें क्या होता है एडीए के जीन्स होते हैं, उसे हम एडीए सीडीएनए कहते हैं, और हम रिट्रोवायरल वेक्टर से ये जीन्स इंट्रोड्यूस कर सकते हैं लिम्फोसाइट्स में। एज ए रिजल्ट ये जो लिम्फोसाइट्स हैं ये एंजाइम अब प्रोड्यूस करेगा और इन लिम्फोसाइट को हम रिटर्न कर देते हैं पेशेंट में, तो पेशेंट में ये एंजाइम बनता रहेगा। This should be periodically repeated as these cells are not immortal. अब ये जो लिम्फोसाइट्स है ना, इनकी सर्टन लाइफ होती है, उसके बाद हमें फिर से क्या करना पड़ेगा, Gene Therapy करना पड़ेगा। If the gene isolate from bone marrow cell, अगर हमने जीन को आइसोलेट किया बोन मैरो सेल से जो प्रोड्यूस कर सकता है एडीए, और इसे हमने इंट्रोड्यूस किया into cell at early embryonic stage, तो अगर हमने अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में एडीए के जीन्स को इंट्रोड्यूस कर पाए सेल में, तो ये एक परमानेंट क्योर हो सकता है। नेक्स्ट है molecular diagnosis. Early detection of disease using conventional method are not possible. अगर हम अर्ली डिटेक्शन करना चाहते हैं डिजीज का यूजिंग कन्वेंशनल मेथड जैसे urine and serum analysis, serum मतलब ब्लड एनालिसिस, ये पॉसिबल नहीं होता है, तो हम कुछ टेक्निक यूज कर सकते हैं जैसे recombinant DNA technology, PCR and ELISA, जिससे हम अर्ली डायग्नोसिस कर सकते हैं। सबसे पहले पीसीआर की बात करेंगे, इसे हम पॉलीमरेज चेन रिएक्शन कहते हैं। Presence of pathogen is normally suspected only based on symptoms. जब हमारी बॉडी में ना कोई डिजीज का सिम्टम्स दिखाई देता है, उसी के बाद हम पैथोजन को डिटेक्ट कर सकते हैं, और उस टाइम पे ना concentration of pathogen is already very high in the body. Concentration of pathogen high होता है और ये हमारी बॉडी को हार्म कर सकता है। However low concentration of a bacteria और वायरस can be detected. तो हम ना लो कंसंट्रेशन, अगर हमारी बॉडी में लो कंसंट्रेशन में है बैक्टीरिया या वायरस, उसको भी हम डिटेक्ट कर सकते हैं by amplification of their nucleic acid. हम इनका न्यूक्लिक एसिड को एम्पलीफाई कर सकते हैं, मतलब मल्टीपल कॉपी कर सकते हैं using PCR which is polymerase chain reaction, और हम अर्ली डिजीज डिटेक्ट कर सकते हैं। यूजेस ऑफ पीसीआर, हम इसे डिटेक्ट कर सकते हैं HIV in suspected AIDS patient. जैसे ड्रग एडिक्ट होते हैं तो उसमें हम पहले से ही एड्स को डिटेक्ट कर सकते हैं यूजिंग पीसीआर। हम डिटेक्ट कर सकते हैं gene mutation in suspected cancer patient. जिन लोगों को कैंसर होने के चांसेस है उसमें हम पहले से ही जीन की म्यूटेशन देख सकते हैं।
और हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं बाकी genetic disorder using PCR. Second है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, इससे भी हम अर्ली डिटेक्शन कर सकते हैं डिजीज का। हम सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए या आरएनए ले सकते हैं tagged with a radioactive molecule, और उसके साथ हम रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल डाल देंगे, उसे हम प्रोब कहते हैं। It is allowed to hybridize to its complementary DNA in a clone of cell. हम एक क्लोन ऑफ सेल लेते हैं, हम इसमें डिटेक्ट करना चाहते हैं कि इसमें म्यूटेशन है या नहीं है, और ये जो सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए और आरएनए है ना, वो इस क्लोन ऑफ सेल का क्या होगा, कॉम्प्लीमेंट्री होगा। मतलब ये जो प्रोब है वो क्लोन ऑफ सेल का कॉम्प्लीमेंट्री होने की वजह से इसके साथ ये जुड़ जाएगा। Followed by detection using auto radiography. उसके बाद हम डिटेक्शन कर सकते हैं यूजिंग ऑटो रेडियोग्राफी, क्योंकि ये जो प्रोब होता है रेडियो एक्टिव होता है, तो ऑटो रेडियोग्राफी से ये दिख जाएगा। The clone having the mutated gene will not appear on the photographic film. अगर क्लोन ऑफ सेल में म्यूटेशन हुई है तो वो फोटोग्राफिक फिल्म में नहीं दिखाई देगा, because the probe will not have complementary to mutated gene. अब ये जो प्रोब था ना, ये नॉर्मल क्लोन ऑफ सेल का कॉम्प्लीमेंट्री था तो उसके साथ जुड़ जाएगा, बट अगर क्लोन ऑफ सेल में म्यूटेशन हुआ है तो क्लोन इसके साथ जुड़ेगा नहीं। एज ए रिजल्ट ये जो सेल है वो अपेयर नहीं होंगे फोटोग्राफिक फिल्म में, और इससे हमें पता चल जाएगा कि म्यूटेशन हुआ है या इसमें डिजीज है। थर्ड है एलाइसा। एलाइसा होता है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे। तो इससे भी हम अर्ली डिटेक्शन ऑफ डिजीज कर सकते हैं। It is based on principle of antigen antibody interaction. Infection by pathogen can be detected by presence of antigen. अब पैथोजन जो होता है ना, उसके एंटीजन जैसे प्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन से हम पैथोजन को डिटेक्ट कर सकते हैं, या by detecting the antibodies synthesize against the pathogen. जब पैथोजन हमारी बॉडी में एंटर करता है ना, तो वो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करता है, तो उन एंटीबॉडीज को डिटेक्ट करके भी हम पैथोजन को डिटेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है transgenic animals. These are the animals whose genome has been altered. तो ये वो एनिमल्स होते हैं जिनके जीनोम को हम ऑल्टर कर सकते हैं by introduction of an extra और फॉरेन जीन। तो हम उसमें एक्स्ट्रा या फॉरेन जीन डाल सकते हैं बाय मैनिपुलेशन, तो इन्हें हम Transgenic animals कहते हैं। एग्जाम्पल है transgenic rat, pig, rabbit, fish and cow. जो 95% है एग्जिस्टिंग Transgenic animals वो माइस होते हैं। बेनिफिट्स ऑफ Transgenic animals, सबसे पहले नॉर्मल फिजियोलॉजी एंड डेवलपमेंट। हम फिजियोलॉजी एंड डेवलपमेंट देख सकते हैं, हम स्टडी कर सकते हैं जीन कैसे रेगुलेट होता है, how they affect the normal function of body. जो जीन है वो नॉर्मल फंक्शन ऑफ बॉडी कैसे अफेक्ट करता है और वो कैसे डेवलपमेंट करता है। हम स्टडी कर सकते हैं complex factor such as insulin like growth factor.
तो हम इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर की जो जीन्स है वो हम एनिमल में डाल सकते हैं और उस एनिमल में हम चेक कर सकते हैं कि ये जो जीन्स है वो कैसे फंक्शन कर रहा है उस एनिमल में और वो कैसे उसकी डेवलपमेंट कर रहा है। सेकेंड है study of disease. Transgenic animal को हम स्टडी ऑफ डिजीज में यूज करते हैं। हम स्टडी करते हैं contribution of genes in the development of disease. तो हम जो जीन्स होते हैं ना वो एनिमल्स में डालते हैं, जैसे माइस में, तो ट्रांसजेनिक जो माइस होता है ना उसमें वो डिजीज आ जाता है। Investigation of new treatment for disease is made possible, तो हम इसमें न्यू ट्रीटमेंट का इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं। एग्जाम्पल, हम transgenic model of many human disease such as cancer, cystic fibrosis, rheumatoid arthritis and Alzheimer. तो हम इन सब डिजीज़ की जीन्स ना माइस में डाल देंगे, उसमें ये सारी डिजीज़ आ जाएगी और उसमें ना हम डिफरेंट ट्रीटमेंट क्या कर सकते हैं, उसकी टेस्टिंग कर सकते हैं और न्यू ट्रीटमेंट डेवलप कर सकते हैं। थर्ड है biological product. Transgenic animal produce useful biological product. तो ट्रांसजेनिक एनिमल से हम यूजफुल बायोलॉजिकल प्रोडक्ट बना सकते हैं। हम क्या करेंगे, जो डीएनए है जो कोड करता है ना पर्टिकुलर प्रोडक्ट को, हम इंट्रोड्यूस करेंगे ट्रांसजेनिक एनिमल्स से। एग्जाम्पल, हम ह्यूमन प्रोटीन बना सकते हैं जैसे अल्फा वन एंटी ट्रिप्सिन जो यूज होता है ट्रीटमेंट ऑफ एम्फीसीमा, और हम प्रोडक्ट बना सकते हैं जो यूज होते हैं treatment of phenylketonuria which is PKU and cystic fibrosis. 1997 में फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ बनाई गई थी, उसका नाम रोजी था। वो प्रोड्यूस करती थी ह्यूमन प्रोटीन इनरिच मिल्क। जो प्रोटीन लैक्टेटिंग मदर के मिल्क में प्रेजेंट है, सेम प्रोटीन वो प्रोड्यूस करती थी 2.4 ग्राम पर लीटर, और जो मिल्क था वो कंटेन करता था ह्यूमन प्रोटीन जिसका नाम था alpha lactalbumin. Nutritionally more balance product for human baby. अब इसका जो मिल्क था वो ज़्यादा बैलेंस प्रोडक्ट था क्योंकि उसमें ह्यूमन प्रोटीन था then natural cow milk. Fourth point है वैक्सीन सेफ्टी। तो हम वैक्सीन की सेफ्टी टेस्ट कर सकते हैं। Transgenic mice are use to test the safety of polio vaccine. हमने क्या किया, ट्रांसजेनिक माइस में ना पोलियो वैक्सीन उसमें हमने इंजेक्ट किया और देखा कि उसके क्या इफेक्ट्स हैं। ठीक है, तो हम वैक्सीन की सेफ्टी टेस्ट कर सकते हैं। If it is reliable they can replace the use of monkey. Normally vaccine की सेफ्टी के लिए हम मंकी यूज करते हैं और अगर ट्रांसजेनिक माइस और कोई एनिमल ज़्यादा सेफ है तो हम उसको रिप्लेस कर सकते हैं मंकी से। फिफ्थ पॉइंट है केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग। तो हम केमिकल्स की भी सेफ्टी टेस्ट कर सकते हैं। Transgenic animals are made to carry genes that make them more sensitive to toxic substance than non-transgenic animals. अब हम क्या करते हैं, ट्रांसजेनिक एनिमल्स में कुछ ऐसी जीन्स डालते हैं जिनसे वो ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं टॉक्सिक सब्सटेंस के देन नॉन ट्रांसजेनिक एनिमल्स, और उसके बाद हम उसे एक्सपोज करते हैं टॉक्सिक सब्सटेंस के और हम इफेक्ट्स को स्टडी करते हैं। नॉर्मली अगर किसी को टॉक्सिन दिया जाए तो उसके इफेक्ट को उसको स्टडी करने के लिए टाइम लगता है, बट अगर उसकी सेंसिटिविटी हाई कर दी और उसे एक्सपोज कर दिया टॉक्सिक सब्सटेंस से, तो जो टॉक्सिसिटी टेस्टिंग है ना इमीडिएट रिजल्ट शो करता है। नेक्स्ट है Ethical issue.
Genetic modification may cause unpredictable result. Genetic modification से अनप्रिडिक्टेबल रिजल्ट आ सकते हैं। तो इंडियन गवर्नमेंट ने सेटअप किया ऑर्गेनाइजेशन लाइक जीईएसी, जिसे हम जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूव कमेटी कहते हैं, टू मेक डिसीजन। ये डिसीजन बना सकते हैं about validity of GM research, the safety of GM organism. तो जीएम ऑर्गेनिज्म की सेफ्टी देखते हैं फॉर पब्लिक सर्विस। अब जो ये जेनेटिक मॉडिफिकेशन है ना, उसने प्रॉब्लम क्रिएट किया है विथ पेटेंट ग्रांटेड। क्या होता है, कुछ कंपनीज है ना, they got patent for product and technology, उन्हें प्रोडक्ट और टेक्नोलॉजी का पेटेंट मिला है that make use of genetic material, plant and other biological resource that have been identified, develop and use by farmer and indigenous people of a country. तो एक पर्टिकुलर कंट्री के फार्मर्स, इंडिजिनियस मतलब वहां पे जो लोग रहते हैं, उन्होंने क्या किया, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट, जेनेटिक मटेरियल और प्लांट्स को डेवलप किया है। तो क्या हो रहा है, बाहर से कंपनी आके उन्हीं के प्रोडक्ट्स को अपने नाम से पेटेंट कर रहे हैं और उसे मार्केट में सेल कर रहे हैं। इंडिया में 2 लाख वैरायटी ऑफ राइस है, जिसमें बासमती राइस डिस्टिंक्ट है, मतलब इसका एक पर्टिकुलर फ्लेवर और अरोमा है, और 27 डॉक्यूमेंटेड वैरायटीज है बासमती राइस की। 1997 में अमेरिकन कंपनी को पेटेंट राइट मिला बासमती राइस पे through the US patent and trademark office. तो उन्होंने बासमती पे पेटेंट ले लिया। This allow company to sell, जिससे वो कंपनी सेल कर सकती थी new variety of basmati US में या अब्रॉड में। बट एक्चुअली में ये जो न्यू वैरायटी था वो डिराइव किया गया था इंडियन फार्मर वैरायटीज, जो इंडियन फार्मर के बासमती से उससे ये डिराइव किया गया था। Indian basmati was cross with semi dwarf variety, उन्होंने इंडियन बासमती को क्रॉस किया था सेमी ड्वार्फ वैरायटी से और इसे क्लेम किया था एज एन इन्वेंशन और novelty means new crop. Several attempts had been made to patent, तो काफ़ी अटेम्प्ट किए गए हैं पेटेंट करने के लिए इंडियन ट्रेडिशनल हर्बल मेडिसिन जैसे टर्मरिक और नीम को। नेक्स्ट है biopiracy. It is the use of bio resource. इसमें बायो रिसोर्स यूज करते हैं मल्टीनेशनल कंपनीज और other organisation without proper authorisation, और उन्होंने ऑथराइजेशन नहीं लिया है from the countries and people concern. तो कंट्रीज और पीपल कंसर्न से उन्होंने ऑथराइजेशन नहीं लिया, बट स्टिल उनके बायो रिसोर्स अगर वो यूज करते हैं तो इसे Biopiracy कहते हैं। Most of the industrialised nation, जो इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशन है ना, वो फाइनेंशियली रिच होते हैं बट वो पुअर होते हैं बायोडाइवर्सिटी एंड ट्रेडिशनल नॉलेज में। Whereas developing and under developed countries जो होते हैं फाइनेंशियली वो पुअर होते हैं बट वो रिच होते हैं बायोडाइवर्सिटी एंड ट्रेडिशनल नॉलेज में। तो इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशन क्या कर सकते हैं, इनके बायो रिसोर्स को यूज कर सकते हैं। तो नेशंस ने डेवलप किए हैं law to prevent unauthorised exploitation of bio resource and traditional knowledge.
इंडियन गवर्नमेंट ने भी लॉस बनाए हैं। So they have cleared second amendment of the Indian patent bill that take such issue into consideration. India ने भी सेकंड अमेंडमेंट लाया है इंडियन पेटेंट बिल में, जिसमें इंक्लूड है पेटेंट टर्म इमरजेंसी प्रोविजन, जिसमें इमरजेंसी के टाइम पे आप किसी भी कंपनी का पेटेंट यूज कर सकते हैं। Research and development initiative Indian government ने लाया है। I hope आपको ये चैप्टर समझ आया हो। सिमिलर टाइप ऑफ वीडियो आपको बाकी चैप्टर्स के मिलेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। See you in the next video, bye.